हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल VeerBuildhouse में एक और नए वीडियो लेक्चर साथ। kam paise me ghar banaye सीरीज का पच्चीसवें नंबर का वीडियो है ये। आज हम बात करेंगे, जब भी मान लीजिए आप कॉलम बनाते हैं, उसके बाद अगर मान लीजिए डोर फ्रेम भी वहीं से आ रहा है, तब आप क्या गलतियां करते हैं कि कॉलम को काट देते हैं। बहुत सारे ऐसे कॉन्ट्रैक्टर्स हैं जहां पर मैंने ये चीज़ देखा हूं कि कॉलम को काट देते हैं फिर फिक्स कर देते हैं। तो ये गलती उनको कितनी भारी पड़ सकती है, या फिर ये गलती नहीं करते हैं वो, तो उन्हें क्या करना चाहिए। मान लीजिए अगर मैं बता भी दूं कि उन्हें ये चीज़ नहीं करना चाहिए तो क्या कर सकते हैं, वो सारी चीज़ें हम आज के वीडियो में समझेंगे। सीधा हम वीडियो में चलेंगे और देखेंगे आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है how to fix wooden, या तो वुडन डोर फ्रेम है या फिर एम एस डोर फ्रेम है विथ आरसीसी मेंबर, यानी कि बीम, कॉलम, स्लैब कोई भी आरसीसी मेंबर से कनेक्ट हो रहा है। लेकिन कंडीशन यहाँ पर क्या आती है, जब भी अगर डोर फ्रेम या डोर कनेक्ट होता है तो वो सिर्फ कॉलम से ही होता है निन्यानवे परसेंट केसेस में, या फिर आपका वॉल से होगा, यानी कि दीवार से। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं, ये हमारे पास एक डोर फ्रेम और उसका प्लान सेक्शन कह सकते हैं आप, कि हम सामने से देख रहे हैं तो कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये है हमारे पास डोर, कुछ इस तरीके से लगाते हैं। यहाँ पर हमारे पास वॉल है कि किस तरीके से वॉल के साथ हम लगाएंगे, और ये है हमारे पास एक डोर फ्रेम विथ शटर कि क्या होता है। चलिए यहाँ पर हम समझेंगे पूरी चीज़ें, उससे पहले आप ये चीज़ें देख लीजिए। ये देखिए, ये हमारे पास है डोर का डोर का फ्रेम, ठीक है। ये यहाँ पर हमारे पास फ्रेम होता है, ये ये है हमारे पास फ्रेम, ये है हमारे पास शटर जो बीच में ओपन होता है, जिसे हम पल्ला भी कहते हैं, वो होता है शटर। वो है हमारे पास ये पोर्शन। इस पर पैनल भी लग सकते हैं, अलग अलग डिजाइन्स भी आ सकते हैं। ये एक अलग चीज़ है कि आप जो शटर है किस टाइप का या किस डिज़ाइन का बनाना चाहते हैं। शटर हो जाता है। और नीचे हमारा ये फ्लोर लेवल है, ये हमारा यहाँ से फ्लोर लेवल है। अब देखिए यहाँ पर ये चीज़ें हमारी क्लियर हो जाती हैं। अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि ये चीज़ें, मान लीजिए आपका ये लिंटल है, ये हमारे पास लिंटल है जो कि हम लगभग सात साढ़े सात फीट के हाइट पर डालते हैं, डोर विंडो के ऊपर डालते हैं। इसके बारे में सीरीज़ में आगे बात करेंगे कि किस टाइप से डालना चाहिए। अभी सिर्फ ये समझ लीजिए कि हम डोर या विंडो फ्रेम के ऊपर साइड में फिर ब्रिक वर्क स्टार्ट करते हैं, इसके लिए डालते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये हमारा ब्रिक वर्क है। अब यहाँ से हमारा ये फिक्स होगा डोर, ये हमारा यहाँ से डोर फिक्स होगा। यहाँ पर हमारा जो है डोर, इसमें ये होते हैं जो एंगल लगे हुए होते हैं, ये होते हैं हमारे होल्ड फास्ट, ये होल्ड फास्ट हैं हमारे लगे हुए।
होल्ड फास्ट, इनको हम फिक्स करते हैं। आरसीसी मेंबर से फिक्स करें आप, या फिर आप ब्रिक वर्क की जो वाल है हमारी वहां पर फिक्स करें। यहाँ पर ये चीज़ है जो हमारा ये होता है पोस्ट, ये हमारा पोस्ट है और ये जो है हेड है। बाकी आपको पता है बीच में शटर आता है हमारा, फिर सिल वगैरह लेवल, लेकिन ज़्यादा डिटेल्स की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है जो टेक्निकल टर्म्स में अगर बात करें हम। अब आ जाते हैं हम इस पर। ये हमारे पास एक वॉल है, ये वॉल है जो कि आपकी नाइन इंच हो सकती है। अब अगर हम बात करें तो यहाँ पर मैं पहले ही बता चुका हूँ, ये है हमारा पोस्ट, आप यहाँ पर देख चुके हैं ये पोस्ट है हमारा। बीच में जो है ये है हमारे पास शटर, ये शटर है हमारी। ये बीच में यहाँ पर और जो लगी हुई है ये है पैनल, पैनल या फिर अलग अलग डिज़ाइन आप रख सकते हैं। यहाँ पर हमारा ये आ जाता है लिंटल, ये लिंटल है हमारा। यहाँ पर ये जो है आपको दिख रहा है ये है कॉलम। मैं यहाँ पर ये है हमारे पास कॉलम। अब यहाँ पर ये आपकी वाल आ जाती है, कॉलम आ जाते हैं। हो सकता है एक तरफ कॉलम आए या फिर हो सकता है दोनों तरफ कॉलम आए, ये कंडीशंस हो सकती हैं। अब हम अगर यहाँ से बात करें तो ये है आपका ग्राउंड लेवल और ये है फ्लोर लेवल, आपका यहाँ से फ्लोर लेवल आएगा। प्लिंथ लेवल, फ्लोर लेवल लगभग कुछ जगह सेम भी रखते हैं, कुछ जगह कम भी रखते हैं। इसके पहले की वीडियो में ये चीज़ हम देख चुके हैं। अब अगर हम यहाँ से बात करें तो यहाँ से लिंटल के ऊपर से फिर से हम ब्रिक वर्क कर देते हैं और उसके राइट साइड भी। लेकिन अब एक डोर फ्रेम जो है वो अगर हम कॉलम नहीं काटें तो हम किस तरह से फिक्स कर सकते हैं। निन्यानवे परसेंट केसेस में क्या करते हैं, मान लीजिए आपका एक कॉलम है तो कॉलम को यहाँ से, यानी कि अगर हम यहाँ से देखें तो यहाँ पर इसके होल्ड फास्ट आएंगे तो इतनी जगह कट कर देते हैं, यहाँ से ये कट कर देते हैं, बीच से कट कर देते हैं, यहाँ से ये कट करके यानी कि वहाँ से हैमर वगैरह से तोड़ देते हैं, या तो फिर कुछ जगह उसको किसी और चीज़ से छैनी हथौड़े वगैरह से तोड़ देते हैं और वहाँ पर जो रेनफोर्समेंट रहती है कॉलम की वहाँ से फिक्स कर देते हैं और फंसा देते हैं कि आपका डोर फ्रेम फिक्स हो चुका है। हमें ये चीज़ बिल्कुल नहीं करना है, ये बिल्कुल गलत है। क्या करना है यहाँ पर, सबसे पहले आपको कौन कौन सी चीज़ों की ज़रूरत होगी ये देख लीजिए। यहाँ पर रहेगा एम एस क्लैंप जो कि फिक्स करने के लिए इंपॉर्टेंट चीज़ है और ये ज़रूरी होता है। सेकंड आता है स्क्रू या फिर नेल्स जो कि इंपॉर्टेंट है, हैमर, हथौड़ा। यहाँ पर फिर आएगा टेन एम एम डायाबार का आपका रेनफोर्समेंट या फिर सरिया जो रहेगा वो रहेगा आपका टेन एम एम डायाबार का। एक चीज़ यहाँ पर ध्यान दीजिए। वेल्डिंग मशीन रहेगी आपकी फिफ्थ पर और गम, गम की जगह और इस पे केमिकल्स भी आते हैं, पिडिलाइट वगैरह कंपनी के बहुत सारे यहाँ पर आपको केमिकल्स भी मिल जाएंगे फिक्सिंग के लिए, या फिर आप गम यूज़ कर सकते हैं। अब इसकी स्टेप क्या है, स्टेप बाय स्टेप देख लेते हैं हम, यहाँ पर समझ लेते हैं। सबसे पहले fix the M S clamp with door frame. M S clamp जो है आपको डोर फ्रेम जो है यहाँ पर फिक्स कर देना है। अगर इस पोर्शन की बात करें तो use screw nails to fix clamp, clamp को फिक्स करने के लिए स्क्रू और नेल्स का यूज़ करना है। अगर हम आगे बात करें तो aligns clamp with R C C member, आपको देख लेना है कि सही है या नहीं, ठीक है या नहीं, आप प्लम्बॉब वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। आगे बात करें तो make ten M M dia hole with R C C member in both side. अब दोनों साइड हमें क्या करना है, मान लीजिए यहाँ पर आरसीसी मेंबर है, आपका कॉलम है, तो उस कॉलम में आपको कुछ इस तरीके से होल कर लेना है। आपको टेन एम एम का, टेन एम एम डाया का, आपको टेन एम एम डाया का यहाँ पर होल कर लेना है। और उसके बाद क्या करना है देख लीजिए, आपने आरसीसी मेंबर में दोनों साइड होल कर लिए। यहाँ पर insert ten M M dia bar into holes, holes के अंदर आपको डालना है। Before inserting bar apply gum on it. जब भी आप इंसर्ट कर रहे हैं यानी कि डाल रहे हैं तब आपको उसमें गम का यूज़ कर लेना है, या फिर केमिकल आप जो भी लेना चाहते हैं, बहुत सारे मार्केट्स में अवेलेबल है, आप जाके रिटेल शॉप में या फिर आपके जो भी डीलर है वहाँ पर आप एक बार कंफर्म भी कर सकते हैं। अब अगर हम आगे बात करें तो weld the bars with clamp, clamp के साथ जो बार है आपकी वो आपको वेल्डिंग कर देना है, इस तरीके से फिक्स हो जाता है। अब अगर हम बात करें आगे तो यहाँ से क्या कर सकते हैं आप, पहले फिक्स कर लें, वहाँ पर आप रेनफोर्समेंट यहाँ से जो आपका डाया बार आने वाला है या फिर होल्ड फास्ट, उसे आप पहले ही फिक्स कर दें। शटरिंग में इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, लेकिन इस कारण भी नहीं करते हैं, तो आपको ये ध्यान रखना है कि शटरिंग में भी प्रॉब्लम ना आए, कुछ इस तरीके से आपको करना होगा क्योंकि ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है। और फिर आप आरसीसी कॉलम की डायरेक्ट कास्टिंग कर सकते हैं इस कंडीशन में आप फिर बाद में। अब अगर मान लीजिए आपको यहाँ पर करना है, आप खुद ही पूरी प्लानिंग कर रहे हैं, आप खुद ही सुपरविज़न कर रहे हैं, वहाँ पर जो खुद आर्किटेक्ट है, इंजीनियर है, उन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट टिप्स, या खुद घर बना रहे हैं तो यहाँ पर ये जो वाल है, यहाँ पर ऑलरेडी हम क्या करते हैं, इस लेवल पर जब वाल आती है आपकी, यहाँ से हमारा पता है हमें लगने वाला है, एक यहाँ पर लगेगा हमारा और एक यहाँ पर लगेगा। जब हम खुद ही वर्क कर रहे हैं तो जैसे इस लेवल पर आता है तो हम पहले ही इसके कुछ इस तरीके से फिक्स कर देते हैं होल्ड फास्ट, और इधर साइड भी आपके होल्ड फास्ट निकले हुए होते हैं, इधर साइड भी आपके निकले हुए होते हैं।
ये कुछ इस तरीके से आपके निकले हुए होंगे। तो जब कुछ इस तरीके से निकले हुए होंगे तब यहाँ पर आपको क्या करना है कि जब यहाँ तक ब्रिक वर्क आया तो आप इसे कंक्रीट से एम ट्वेंटी ग्रेड, आप यहाँ पर M twenty grade, M twenty grade यानी कि one ratio one point five ratio three यानी सीमेंट सैंड एग्रीगेट, आप इससे ये एक रेशो का मटेरियल बनाकर, क्योंकि वर्क चलता है तो मटेरियल ऑलरेडी बना भी होता है, यहाँ पर फिक्स कर दें आप पहले तो। इसके बाद फिर आपका ब्रिक वर्क करें, फिर आप यहाँ पर फिक्स कर दें। जब इस लेवल पर आया, होल्ड फास्ट तो लगे रहेंगे आपके, कोई दिक्कत नहीं, और फिर आप यहाँ पर कर दें। ऐसा आप सभी तरफ करें। अब आपका जो कॉलम आ रहा है तो जब खुद ही पूरी प्लानिंग कर रहे हैं तो ये कोशिश करें कि इसके बाद आप कम से कम नौ इंच की जगह ब्रिक वर्क के लिए आप छोड़ दें, यहाँ से ब्रिक वर्क हो, उस पर हम ब्रिक वर्क पर हम अगर ये वर्क करें तो ज़्यादा बेनिफिट होता है और ज़्यादा अच्छा होता है। या फिर अदरवाइज आप कॉलम में कर रहे हैं तो फिर आपको ये पहले से फिक्स करना होगा, या तो फिर मैंने ये जो बताया हूँ इस तरीके से करना होगा। तो इसके बहुत अलग अलग तरीके हैं, अलग अलग कॉन्ट्रैक्टर, इंजीनियर्स और कुछ एक्सपीरियंस पर्सन है, अपने अपने हिसाब से वर्क करते हैं। मैंने अपने कुछ तरीके बताएं जो आपको शायद अच्छे लगे हों। अगर वीडियो अच्छा लगता तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, अब तक के लिए thank you.